मुकाबला जो है कोई त्रिकोणिया है नहीं। जो गप्पे मारते हैं और जो एक तरह से एड कंपनी चलाते हैं, उसके बारे में लोगों को अच्छी तरह, himachal के लोगों को जानकारी है और उनको कहीं पाँव रखने को उनको स्थान नहीं मिल रहा। उनके पास, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा। आज उनके पास ना नेता है, ना नीयत है, ना नीति है, ना उनका कोई नियम है। निचले लेवल के ऊपर जब आप लोगों के बीच में जाते हैं, विकास एक मुद्दा है, डबल इंजन की सरकार ये दूसरा मुद्दा है कि मोदी जी की सरकार ऊपर है तो उसके साथ और आगे बढ़कर जो है विकास के काम करने हैं। लोग छोड़ के भाजपा को ज्वाइन कर रहे हैं। आए दिन रोज हमारे पास ऐसे लोग ज्वाइन कर रहे हैं कि जो कितने बरसों से उनके साथ थे। आप देखिए आज असम के जो मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कितने बरस कांग्रेस के अंदर काम किया। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं, उन्होंने काम किया। आज, आज दोनों हमारे एक, एक कैबिनेट मंत्री है, एक मुख्यमंत्री हैं, वो कार्यरत हैं। पंजाब के अंदर तो आप जानते ही हैं कि एक आधी कांग्रेस जो है वो छोड़ के जा चुकी है। इधर जम्मू कश्मीर में आप देखिए, आजाद जी वो भी आजाद हो गए हैं। देश ही नहीं दुनिया के अंदर मोदी जी एक बहुत बड़ा नाम है। मोदी जी के नाम पे, मोदी जी के काम पे, जयराम जी के काम के ऊपर वो वोट देंगे और भाजपा की सरकार को रिपीट करेंगे।
नमस्कार, अर्थ प्रकाश में आपका स्वागत है। आज हम पहुँचे हैं भाजपा के अध्यक्ष रहे चंडीगढ़ के संजय टंडन जी के घर में। उनसे himachal के चुनावों को लेकर लेटेस्ट अपडेट और जानकारी लेते हैं। <clears throat> संजय टंडन जी जो हैं सह प्रभारी हैं himachal pradesh के। उन्होंने कई दिन पहले जो है प्रचार शुरू कर दिया था पार्टी के लिए और काफी जोर शोर के साथ जो है वो himachal की कमान संभाल रखी है। आइए हम उनसे कुछ सवाल जानते हैं कि इस बार जो है भाजपा, congress और aap एक तरह से त्रिकोणीय मुकाबला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उस त्रिकोणीय मुकाबले में आपको क्या लगता है कि आपका किस पार्टी के साथ मुकाबला है?
देखिए, ये कहने को आप त्रिकोणिया कह रहे हैं, लेकिन त्रिकोणिया है नहीं। जो मुकाबला जो है, जो शुरू से पुश्तैनी himachal के अंदर भाजपा और congress के बीच में ही रहा है। ये बात सही है कि aamaadmiparty उस वहाँ पर घुसपैठ करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उनकी कोई घुसपैठ जो है वो उसके अंदर कामयाब हुई नहीं है। और चूँकि वो दिल्ली और पंजाब के इतना नज़दीक है himachal pradesh कि लोगों को उनका स्टाइल ऑफ वर्किंग, उनकी, उनकी जो वो जो गप्पे मारते हैं और जो एक तरह से एड कंपनी चलाते हैं, उसके बारे में लोगों को अच्छी तरह himachal के लोगों को जानकारी है और उनको कहीं पाँव रखने को उनको स्थान नहीं मिल रहा। तो मुख्यतः मुकाबला भाजपा और congress के बीच ही।
इसमें सर, अ, क्या लगता है आपको कि इस चुनाव में किस तरह के मुद्दे सामने आ रहे हैं?
देखिए, bhartiyajantaparty इस क्लैरिटी के साथ कि हम विकास के मुद्दे के ऊपर चुनाव लड़ रहे हैं। इन पाँच सालों के अंदर हमने इतना काम किया है। मैं लगभग पचास से अधिक विधानसभा क्षेत्रों में मेरा जाना हुआ और हर क्षेत्र के अंदर मैंने ये महसूस किया है कि लोग मानते हैं, मैं सिर्फ कार्यकर्ता की बात नहीं करता, आम जन मानते हैं कि जयराम की सरकार ने अभूतपूर्व काम किए हैं। अगर मैं आपको काउंट कराने लगूं, आप देखेंगे कि कोई वहाँ बीमार होता था तो लोग वहाँ उसको अगर कोई ज़रूरत पड़ती है खास डॉक्टर की तो उसको पीजीआई या एम्स में लेके जाते थे। अब पिछले पाँच वर्षों में उस, उसका शिलान्यास ही नहीं, एम्स का उद्घाटन भी बिलासपुर में हो गया है। ये भी, ये भी एक बहुत बड़ी सौगात है जो himachal को मिली। बल्क ड्रग पार्क जो है वो लगभग दो हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट में वो ऊना ज़िले को वहाँ पर मिला है। जो यहाँ पर मेडिकल कॉलेज, आईआईएम, जो ऐसे प्रावधान जो यहाँ पर किए गए हैं वो एक अभूतपूर्व डेवलपमेंट का भाग है। फिर जो अटल टनल है, आपने शायद देखी हो, जो श्रोतागणों ने देखी हो, एक छियालीस किलोमीटर का जो मनाली से रोहतांग का रास्ता जो जिसको जाने का, उसको शॉर्ट करके नौ किलोमीटर की टनल जो बनी, लाहौल स्पीति जो छः महीने पूरे दुनिया से कट जाता था, आज वो पूरे समय तक जुड़ा रहता है। और अटल जी ने इसका शिलान्यास किया था सन 2004 के अंदर, और उनका कहना था कि ये जो ये जो पत्थर है ये मेरे दिल के ऊपर ये एक पत्थर है, और कांग्रेस की 10 साल जो सरकार रही उसने उसके ऊपर कोई कार्य नहीं किया। ये आदरणीय मोदी जी की सरकार आई तो वो कार्य पूरा हुआ। आज अटल टनल जो है देश को समर्पित है। उसके साथ ही साथ आप देखेंगे एक एक घर में एलपीजी का सिलेंडर पहुँच चुका है। डबल इंजन की सरकार ने जहाँ पे उज्ज्वला योजना आई, वहाँ पे जो मुख्यमंत्री जो जो महिला कल्याण के लिए उन्होंने वहाँ पे बाकी महिलाओं को यहाँ से दिया एलपीजी का सिलेंडर। हिम केयर की योजना को आयुष्मान योजना के साथ जोड़ते हुए, क्योंकि आयुष्मान योजना में चार लाख बत्तीस हजार लोग कवर हो रहे थे, तो इन्होंने छः लाख अट्ठाईस हजार लोगों को हिम केयर में कवर करके सारों को स्वास्थ्य बीमा फ्री ऑफ कॉस्ट उनको दिया। जिससे क्या हुआ कि आपने ये दो साल जहाँ पे ये कोविड की महामारी के रहे, इस समय के अंदर हर व्यक्ति को जिसको ज़रूरत पड़ी उसकी जेब के ऊपर कोई असर नहीं आया। वैक्सीनेशन हुई तो वैक्सीनेशन जो 100% वैक्सीनेशन वाला पहला प्रदेश himachal pradesh बना। उतनी ऊंचाई तक जो जो वहाँ पे जो पंद्रह हजार फुट की टॉलीगंज नाम का सबसे ऊँची जगह है लाहौल स्पीति के अंदर, वहाँ पर भी जो है भेजने के लिए हेलीकॉप्टर के द्वारा वैक्सीनेशन भेजकर वहाँ पर भी किया गया। आज टॉलीगंज जगह भी ऐसी है जहाँ पे पानी का जो है जो नल भी पहुँच गया है। आज हर घर 96% कवरेज जो है जो नल के साथ घरों की हो चुकी है और बड़ी तेज़ी से हम उसको 100% की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। सड़कों का जाल जो है हर गाँव सड़क के साथ जुड़ चुका है। तो मेरा मानना है कि डेवलपमेंट के अभूतपूर्व जो है आयाम जयराम सरकार ने हासिल किए हैं और जो मोदी जी की सरकार जो दिल्ली में है और उनका साथ मिलता है तो ये जो आयाम और भी तीन चार गुना आगे बढ़ के काम कर पाते हैं। मुझे लगता है कि ये डबल इंजन की सरकार एक बार himachal वासी फिर से चाह रहे हैं।
आप इसको डबल इंजन की सरकार बताते हैं, लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस आरोप लगाती है कि बीते पाँच साल के अंदर बहुत भ्रष्टाचार हुआ। इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, एक एक पंजाबी की कहावत है, आटा गुंदी हिलदी क्यों? तो उसके अंदर ये होता है कि भी आप उनके पास, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा। आज उनके पास ना नेता है, ना नीयत है, ना नीति है, ना उनका कोई नियम है। आप देखेंगे कि उसके विपरीत bhartiyajantaparty के पास नेता भी है, नीति भी है और हमने नियम के साथ सारे ये कार्य किए हैं और कोई ऐसे चीज़ नहीं है, क्योंकि आप जो जो इन्होंने ए, ए, अपना निकालने का प्रयास किया कि हम ए, जो भाजपा की सरकार के खिलाफ इन्होंने एक वाइट पेपर निकालने का प्रयास किया। अब देखेंगे कि वाइट पेपर एक खोखला हिस्सा बन के रह गया, आज कहीं पर उसकी चर्चा ही नहीं है। आज आपको ये पंद्रह दिन पहले चुनाव से आपको इस चीज़ की याद कहाँ से आई? आप ये चीज़ें आज पूछने वाली हैं। निचले लेवल के ऊपर जब आप लोगों के बीच में जाते हैं, विकास एक मुद्दा है, डबल इंजन की सरकार ये दूसरा मुद्दा है कि मोदी जी की सरकार ऊपर है तो उसके साथ और आगे बढ़कर जो है विकास के काम करने हैं, तो जो डबल इंजन की सरकार प्रदेश के अंदर हो, इसके लिए लोग प्रयासरत हैं। तीसरा, हमारी जो प्रदेश में से जो दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक दल है, उसके अध्यक्ष जो हैं वो हिमाचल प्रदेश से आते हैं। तो आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी के का प्रदेश होने के नाते आज himachal वासी गौरवान्वित महसूस करते हैं कि हम, हमारा व्यक्ति जो है, हमारा बेटा इस दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक दल का अध्यक्ष है। तो वो इस प्रदेश को तो उनकी झोली में डालने के लिए सब लोग आतुर हैं।
एक ट्रेंड संजय जी himachal में हमेशा रहा है कि जो सरकार रहती है वो सरकार पाँच साल के बाद बदल जाती है, और आप बता रहे हैं कि congress के साथ मुख्य मुकाबला है, तो आप इस ट्रेंड को किस तरीके से देखते हैं?
मैं इसको देखता हूं कि आज जैसे उत्तराखंड के अंदर एक ट्रेंड था, जब से उत्तराखंड प्रदेश बना तो ये ट्रेंड बदला। वहां पे bhartiyajantaparty की सरकार जो है वो वहां पर रिपीट हुई। और जो 36 बरस में उत्तर प्रदेश में जो ट्रेंड था कि मुख्यमंत्री दोबारा नहीं बनते थे, वो भी जो है वो, वो जो पुराना रिवाज था वो रिवाज बदला गया। हमने गोवा के अंदर तीसरी बार सरकार बनाई, हमने मणिपुर के अंदर रिपीट किया है। मेरा मानना है कि इस बार लोग ये महसूस कर रहे हैं congress जो है वो गिरावट की तरफ आगे बढ़ती जा रही है। congress के पास जो, जो नेताओं की वो कमी हो रही है, जो कोई उनका कोई थॉट प्रोसेस है वो बिल्कुल लेफ्ट राइट की तरफ जा रहा है। उनका कंट्रोल अपने लोगों के ऊपर नहीं है। लोग छोड़ के भाजपा को ज्वाइन कर रहे हैं। आए दिन रोज हमारे पास ऐसे लोग ज्वाइन कर रहे हैं कि जो कितने बरसों से उनके साथ थे। आप देखिए आज असम के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने कितने बरस congress के अंदर काम किया। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं उन्होंने काम किया। आज, आज दोनों हमारे एक, एक कैबिनेट मंत्री है, एक मुख्यमंत्री हैं, वो कार्यरत हैं। पंजाब के अंदर तो आप जानते ही हैं कि आधी congress जो है वो छोड़ के जा चुकी है। इधर जम्मू कश्मीर में आप देखिए, आज़ाद जी वो भी आज़ाद हो गए हैं। तो मेरा ये मानना है कि आज, आज कांग्रेस वो, वो वाली जो कांग्रेस दिखती नहीं है, और किसी के ऊपर ये बात करना कि भाई ऐसा नहीं होगा हमारे पास, अब कोई मुंगेरी लाल के सपने लेना चाहता है तो वो लेते रहें, लेकिन 8 दिसंबर को आपके सामने ये आएगा, जयराम की सरकार जो है एक बार फिर से बनेगी, भाजपा इसको रिपीट करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
संजय जी, बागी एक समस्या रहा है, वो चाहे कांग्रेस हो चाहे भाजपा हो, ये एक समस्या पेश आ रही है, सामने पता लग रहा है कि बहुत से बागी जो है आपकी पार्टी में भी हैं, तो उनको किस तरह से आप जो है साध रहे हैं?
मैं नहीं सोचता कि कोई बागियों की को, कोई ऐसा कोई विषय रहेगा। देखिए, होता क्या है कि जब व्यक्ति विशेष को और कार्यकर्ता को और दुनिया को लगता है कि आपकी सरकार बनने वाली है, तो नेचुरली एक थोड़ा सा एस्पिरेशंस जो हैं कुछ लोगों की और जागृत हो जाती हैं, उसकी वजह से कुछ लोग इस, इसमें कूदे हैं। लेकिन bhartiyajantaparty का एक सिस्टम है, हम लोग पूरे सिस्टम के साथ काम करते हैं, हम पूरे सर्वे के साथ काम करते हैं। हमने विनेबिलिटी को आधार रखते हुए हमने टिकटों का आवंटन किया है। हमने इस चीज़ को देखा है कि हम, हमने सरकार को रिपीट करना है। कुछ लोगों ने ऐसा किया है, मुझे लगता है कि उसमें से काफ़ी लोगों ने विड्रॉल के दिन उन्होंने वापस भी लिया है, और जो लोग बचे हैं वो भी आप कुछ चंद दिनों में देखेंगे वो भी वापस मुख्य धारा में आ जाएंगे।
आप मोदी फैक्टर को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं या कि सरकार की उपलब्धि को?
देखिए, आप इस चीज़ को आप समझें, देश ही नहीं दुनिया के अंदर मोदी जी एक बहुत बड़ा नाम है। उस नाम को आप जो, जो है उसको आप साइड पर नहीं कर सकते। आप ये देखिए कि उस नाम के साथ लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, और जब वो himachal को एक तरह से अपना दूसरा घर मानते हैं और जितना प्यार सम्मान उन्होंने himachal को दिया है, आप पिछले दिनों में आपने देखा होगा 4 ब-, जगह पर उन्होंने कार्यक्रम किए। वंदे भारत हमको ट्रेन यहाँ पर दी, बल्क ड्रग पार्क दिया, एम्स का उद्घाटन किया। वहाँ दशहरा के दिन को भी आज तक कोई प्राइम मिनिस्टर कुल्लू में नहीं पहुंचा था, वो वहाँ पहुंचे। चंबा के मैदान में वो लगभग, अ, 43 वर्ष बाद कोई प्रधानमंत्री गए थे, उधर एक अभूतपूर्व कार्यक्रम हुआ। पूरे प्रदेश के अंदर ये लहर चली है कि मोदी जी का खास प्यार है himachal के प्रति, और वो मोदी जी के नाम पे, मोदी जी के काम पे, जयराम जी के काम के ऊपर, वो वोट देंगे और भाजपा की सरकार को रिपीट करेंगे।
भाजपा को आप सबसे अग्रणी मान रहे हैं फिलहाल चुनावों में, तो मैं जानना चाहता हूं कि कितनी सीटें जीतने की उम्मीद लग रही है?
पिछली बार से अधिक सीटें जीतेंगे।
तो ये थे हमारे साथ संजय टंडन जी, himachal के सह प्रभारी। उनका कहना है कि भाजपा पिछली बार से भी ज्यादा सीटें जीतेगी और एक पुनरावृत्ति होगी सरकार की। जिस तरह से उत्तराखंड में, गोवा में और कई प्रदेशों में जो है भाजपा ने जो है वो ट्रेंड तोड़ा है कि दूसरी दलों की सरकारें आई, लेकिन himachal में भी वही ट्रेंड जो है रिपीट होगा। साजन शर्मा, अर्थ प्रकाश के लिए।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें arthprakashtv और बेल आइकन दबाना ना भूलें।